इस वीडियो में बात कर लेते हैं के सीपी लेमिटेड की क्विक्ली अनलेसस देख लेते हैं चैनल को लाइक और सब्सक्राइब परना मत भूलेगा तो यहां पर के सीपी में आप देखोगे कि स्टॉक में बहुत हैवी रिकावरी चल रही है तीन दिन से एक अलगी लेवल की कहानी चल रही है के पी में अगर आप देखें यहां कहीं पर इस लेवल से देखते हैं तो 51 परसंट रिटन दे दिए दो दिन में स्टॉक में और अभी भी कंसिस्टेंसी देखने को मिल रही है कि स्टॉक और भी उपर जा सकता है अब वजह क्या है कि सदन अप मूव आ गय यह वह समझ लेते किसी पावर लिमेटेट से इंगेज इंगेज इन दा बिजनेस अफ मैनुफेक्ट्रेंट सेल अफ सिमेंट सुगर हेवी एंजिनिंग पावर जेनरेशन फॉर क्याप्टिव यूज थीजिए न अब यहां पर सिमेंट बिजनेस है जो इसका से 71 परसंट सुगर से 22 रेविन्यू आता है और पावर बिजनेस से 3 परसंट का रेविन्यू आता है अब यह जो इसकी आप देखें जो लोकेशन है कि यह लोकेटेड है अपनी चेन नहीं में ठीक है और वहां पर आंद्रप्रदेश के एरिये में इसका चेन नहीं हुआ ता ना सौरी आंद्रप्रदेश तामिल नाडू उस एरिये में इसका ज्यादा इंफ्लोएंस है कंपनी का कंपनी का हाला कि मार्केट के बड़ा नहीं है 3211 करोड का मार्केट कैप है बट क्वाटली नजर पर रिजल्ट पर नजर डालने तो यहां पर प्रॉफेटेबल है यह यहां पर से बढ़ रही है यहां पर लास्ट को आर्टर से अच्छी रही है सेल्सिक्स 25C रही है लास्टाइम 598 थी नेट पॉफेट इस बार 85C रहा इन्वेस्टर्स में भी आप देखें तो यहां पर स्टेक ठीक चल रहा है अपने एक परसेंट के आसपास जिससे साफ कंपनी का ए है वो तो बनना ही है तेल्गु देशम पार्टी के जो चीफ हैं यह सीम बनेंगे और इसी लिए अपना केसी पी यहां पर 18% से ज्यादा राइस कर चुका है एक दिन में हर दिन अपर सर्कृट लग रहे हैं दस परसेंट के साथ और के साथ और के सीपी लिमिटेड में जो इसके समय आंधर अंधरप्रदेस में हैं तो इसके स्वेच्च प्लाच है जो Umra boatly में और Umraw established आपर साथ बानेगा और प्रदेश का ऐसाभ पर नेगा तो सब्सक्राइब कश्यों के साप से जैसा heritage food में अपनको boom देखने को मिल रहा है, वैसा ही boom इसमें भी देखने को मिलेगा, heritage का फिर भी यह है कि food के business में जादा है वो, यहां diversify sector है, तो आने वाले दिनों में definitely तेजी देखने को मिलेगी, तो यहां पर बात कर लेते हैं कि stock में, क्या scene रहेगा, कहां तक जाएगा आप देखो, यहां पर range bound था, breakout हुआ, gap up opening होई, near term, gap filling के लिए आएगा, अभी news में है तो तेजी पकड़ रहा है, तो उस भावनों में मत भेह जाना कहीं, कि इसको buy कलने कहीं उपर के level पर, अभी एक buy zone में है जरूर, बट इतना जादा heavy quantity infuse मत कर दीजगा, कि आप कहीं न कहीं regret करें, क्योंकि news में रहते हैं, तो फिर उपर तेजी अच्छी दिखाते हैं, बट फिर समय के साथ ये बातें पुरानी हो जाती है, और फिर थोड़ा pullback भी दिखने लगता है, तो उसे साब से समझदारी दिखाएगा, यह में इसके already उपर चल रहा है stock, target अभी 250 attain किय करेंगे, और KCP और Heritage कुछ 10-10% का गेम खेल रहे हैं, और फिलहाल ऐसे ही जा रहे हैं, तो यहां पर साफधानी जरूर बरतिएगा, क्योंकि अपर सर्केट, लोग सर्केट रिस्की भी उतना होता है, जितना अच्छा होता है, इन नहीं अटम stock में यह कुछ target है, बट यह correction दिखाएंगे जब उसके बाद और भी अच्छा चलेंगे, फिलहाल stock एक range bound से break होके निकल रहा है, तो फिलहाल तो उम्मीद है कि stock में definitely अपन को यह target दिख सकते हैं यहां पर साफधानी बरतिए का 100% के target आसपास भी 300 के करीब हो जाएंगे, तो यहां पर उसके लिए भी त रहता हूं इन दोनों टाइम पर, तो अपने queries वहां clear किया करें, strong support stock में act करते हों नजर आएगा 240 का, और इसके नीचे फिर यह कुछ level है 225, I hope यहां पर मैंने केसी पर आपको clear कर दिया, यह अपनी resistance रहेंगी है और यह सारे support, चले तो मिलते हैं next video में, this is me Subhamiyadav signing off.